हेलो फ्रेंट्स वागत करता हूँ आपको एक नए वीडियो में तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपना WhatsApp का DP हाइट कर सकते हैं क्योंकि फ्रेंट्स बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो चाते हैं कि उनका DP कोई न देखे या फिर दुश्टो चाते हैं कि कोई एक दो परसं ही देखे जिसको अपना DP दिखाना चाहते हैं तो जे हैं दुश्टो जहे इस वीडियो ने हम आपको यही बताएंगे कि आप किस तरीके से जहें आप चाहें इसके लिए दूस्तों जो आपको सबसे पहले आपना WhatsApp को open कर ले ना है तो चलो है दूस्तों जो हम यहाँपर WhatsApp को open करने के बाद सबसे उपर आपको 3 dot का option दिखाई दे रहा होगा तो उसपे आपको दूस्तों Ёह click कर लेना है और क्लिक करने के बाद आपको जहें सेटिंग में चले जाना है सेटिंग में दुस्तों जहें जाने के बाद यहां पर आपको एकाउंट का ओप्शन दिखाई दे रहा होगा तो इस पर आपको दुस्तों जहें क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपको दोफ्तोर श्यें यहांं पर जख सकते हैं बहुत सारे उप्शन आपको मिल जाएगे लेकिन आपको प्राइविसी के उप्शन पर क्लिक करना है इसमें तो दोफ्तोर श्यें ह। ग्लिक करते हैं आपको फोन में यह सेटिंग हो चुका है अब दोस्तों जो लोग को आप सेलेक्ट किये थे तो वह आपका डीपी नहीं देख पाएंगे और बाखे लोग दोस्तों आपके वाट्टव को एक और करें पर श्राइब्स ठेटस देखते तो status देखने के दवरान आपको उसको hold करके रखना पड़ता है तब जाके दोस्तों उसको फोटो को जितना मर्जी जितना टाइम तक आप देख पाएंगे लेकिन दोस्तों आपको हम बता दें कि अगर आपको उस फोटो को देखना है उसके status को देखना है बिना दोस्तों कोई परूख जाएगा और चाहे तो आप दोस्तों कितने समय के लिए उसको देख सकते हैं और दोस्तों आपको बता दें कि अभी वाट्सेप का बहुत ऐसे ऐसे फीचर से हैं जो कि अभी आने वाले हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपके पास वह इंफर्मेशन पहुंच सक तो आप दोस्तों मेरे यूट्व चांग को सब्सक्राइब करके रखिए तो चलिए मिलते आपको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए